नेन वॉले ने थुलू बंदा बाहर जुले है न, ते फिर ए सोच केगे पढ़े है के यार पैसे पिछेटेर होने चाहिए है पैसे न न होने ते फिर न जान लॉलन इत्थ Lexus लाक दूला कि नाक्रो कटवा ओBaot 2 तै दे रहला न चाहिए है जी ना थे थरू बंदा बार चले जाबए ते फिर अके जाके फिर पैसी पैसे होना चाहिए अखे ना सोचे होते के मांके मा करूंगा। कमान कुछो ना कोई नी नियुको कुई ने आधिया कूल । अज़शन थे थूद्धी की ता जित भाई अपलाई। माशसालाह, साल बाद पड़े ऊकरám गई ले ले से की ते नाल पैसे भी कटो आया जी एक लिनी माश размер चैंगी जैंसी है को इने अगले चान जाकर फोत्रहीं पढ़नीखिए इत्थेदार ये रहा के तो मूँ बना आगे बैठे ये ना अगले जान जाकर फुटनियों पैढ़ेंगी ये लिहां लिहां बिस्मिल्लाहिर रख्वाने गाई मैं सलाम अलेकम अमीर करते हम आप खरीज़ से होंगे अल्लाह की रहमते हैं और बरक्ते हैं समेश रहे होंगे दोस्तों आपने आडियो सुन ले आज हम एक अजनसी के बारे में बात करेंगे मैं किसी की परमोशन नहीं कर रहा मैं किसी की खलाफ बात नहीं कर रहा किसी भी अजनसी के बारे में सिर्फ अपनी राई का इजार का रहा हूं और इस दोस्त के राई आपके सामने मैंने राख दिया आडियो में और कुछ स्क्रीन शाट आपके सामने चल रहे होंगे जो दोस्त इजसा इंटरनेशनल वालों की तरफ से जिन्होंने अपलाई किया वा तो उनके क्या राई है अच्छा जी जब 2011 और 2019 में रुमानिया के वर्क परमट स्टार्ट हुए थे काम शुरू हुआ था तो ये दो अजन्सियां में थी हैपी हॉम और इजसा इंटरनेशनल ठीक है मेरे अपने दोस्त मेरे अपने गाउं के लोग भी इजसा की तरफ के तरू गए हैं आज हम बात करेंगे सिर्फ इजसा की अच्छा जी इजसा इंटरनेशनल लहोर में हैं ये कालेज रोड मुमताज प्लाजा विम्ताथ से कंड फ्लोर में इनका दफ्टर हैं इनके अउनर हैं颇ट। बस्थम मेनेजर हैं और नैंड साब इनका साब नियां जांड कहें या मैं हेड मानिजर कह रहें कुछ Bowser आप पहें आउनर नैंड साब माशाला जी बहुत अच्छी प्रेंस्टनल्टी हैं नमाजें भी पढ़ते हैं दारी भी उन्हों ने रखी हुई हैं तब समसाब ने स्टार्टन्ग में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया बहुत ज्यादा वीजे स्टंपिंग हुए बहुत ही जैज और मनासब कीमत में इन्होंने लोगों को बेजा दोजार अठारा और दोजार उन्नीस में जो इनका रेड़ ता डेड़ लाख से लेके साड़े तीन लाख कि इन्होंने लोगों को रुमानिया में बेचा है रोजगार लगवाए हैं फिर जैसे जैसे मार्कीट में इनका सिक्का चलने लाग पर आई एक ब्रैंड बन गए पहले यह लोगों को अपनी तरफ लाते थे कि हमारे पास वीजे हैं फिर जैसे जैसे इनका काम चलता गया लोग इनकी तरफ जाने शुरू होगे क्लाइंड इनकी तरफ आने शुरू जब इन्होंने देखा कि अवाम तो एक ज्रमट बन गया है हमारे पास वीजे इतने नहीं हैं लेकिन अवाम बहुत जहादा है इन्होंने फिर दो नम्रियां करना शुरू कर दी पैसे लेकर रख से वापस लिए इजसा इंटरनेशनल वालों से इजसा इंटरनेशनल अच्छी एजनसी हैं एक मैं उनकी बात आपको बता दो कि आपके पैसे वहां डूपते नहीं हैं वह आपको कनफर्म वापस कर देंगे मैंने खुद अपना केस उनकी तरफ करवाया था और पैसे वाप करते हैं और थोड़ी बहुत नहीं करते तक्रीबन एक लाख सतर अजार से एक लाख के दर्मियान वह कर लेते हैं अब उनका यही मसला होता है अगर उनका वीजा लग जाए स्टेंप हो जाए वर्क पर मटा जाए तो भी उन्हें फैदा अगर कोई बाइज जल्द बाज हो है कर लेनीं है मैं किसी के बारे में variant दिया है मैं किसी के बारे में आपको गलत information 魚 नहीं दे रहा मैरे कोई एंजनशों से लिंक नहीं हैं मैंने सिर्फ अपना review दिया है इन दोस्तों का review दिया और जो दोस्त यह माले पाखTEC वाले बिम आर वाले बहुछ अजन्सियां है लेकिन आज सिर्फ इजसा की बात की है मैंने आपने अपनी राए रखनी है आपने अपने दमाग से काम लेना है आपने इजसा को केस जमा करवाना है तो मोस्ट वैलकम आप करवाएं लेकन दोस्तों के जो ख्याल थे जारे ख्याल था वो मैंने आपके सामने रख दिया है, अमीर काता हम वो आपको वीडियो अच्छी लगी, अच्छी लगी तो इसे शेयर, लाइक लाजमी करते, बाई को दौाओं में याद रखिएगा, अल्ला हफ़्ादा